हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लास्ट एप्लीकेशन अब देखने वाले हैं गॉसेस लॉ का। और हम क्या करेंगे, हम एक आर्बिट्री शेप conductor लेंगे और उस पर चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ही होगा और हम देखेंगे कि उस आर्बिट्री शेप्ड conductor के सरफेस पे ElectricField का वैल्यू क्या आएगा। अब इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि आपको पहले ही पता है कि conductor के अंदर कोई भी फील्ड प्रेजेंट नहीं होता है और आपको ये भी पता है कि अगर आपके conductor का कोई फ्लैट पार्ट होगा वहाँ पे आपका ElectricField लाइन जो है वो perpendicular to the surface originate होता है। ये दोनों चीज़ें हमने पहले ही पढ़ी हुई है। इन्हीं चीज़ों को यूज़ करके हम आज का एप्लीकेशन जो है उसका रिजल्ट जो है वो डिराइव करेंगे। अगेन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, हम डिफरेंशियल चार्ज की बात करेंगे और डिफरेंशियल चार्ज के साथ साथ हम डिफरेंशियल फ्लक्स की बात करेंगे। तो ठीक है, पहले एक आर्बिट्री शेप conductor लेते हैं। लेट अस एज्यूम ये एक आर्बिट्री शेप्ड conductor है और इस पर यूनिफॉर्मली मैंने पॉजिटिव चार्ज स्प्रेड करा हुआ है। पॉजिटिव चार्ज मैंने यहाँ पे स्प्रेड किया हुआ है। अब यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे क्या करना है, मुझे सरफेस पे, दैट मीन्स मैं यहाँ पर निकाल सकता हूँ, यहाँ पर निकाल सकता हूँ, यहाँ पर सरफेस पे कहीं पे भी मुझे ElectricField का वैल्यू निकालना है। फिर हम देखेंगे कि वो ElectricField का वैल्यू क्या वैरी कर रहा है from one point to another point on the surface, कि वो कुछ कांस्टेंट वैल्यू ही हमें मिल रहा है। अगर वो हमें कुछ कांस्टेंट वैल्यू मिलेगा, हम सिंपली बोल पाएँगे कि जितना यहाँ पर ElectricField है उतना ही यहाँ पर ElectricField, उतना ही यहाँ पे, हर पॉइंट पे उतना ही ElectricField का वैल्यू होगा। अगर ElectricField क्या आया, कांस्टेंट। अगर ElectricField में कोई ऐसा फैक्टर आया जो वैरी कर रहा होगा with respect to this, with respect to this arbitrary shaped conductor, तो उसी हिसाब से फिर हम चीज़ों को डील करेंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पहले ही पता है कि conductor के अंदर ElectricField का वैल्यू ज़ीरो। अगर conductor के अंदर ElectricField का वैल्यू ज़ीरो, अंदर कोई भी ElectricField लाइन नहीं होगी, दैट मीन्स आपके conductor के अंदर कोई भी फ्लक्स प्रेजेंट नहीं होगा। दैट मीन्स यहाँ पर आपका फाई जो है आप बोल सकते हो कि वो ज़ीरो है, कोई फ्लक्स यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट, यहाँ पर गॉस थ्योरम अप्लाई करना है ना, तो गॉस थ्योरम में आपको पहले ही पता होता है कि आपको एक गॉसियन सरफेस लेना होता है, आपका स्फेरिकल गॉसियन सरफेस हो सकता है, आपका सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस हो सकता है, तो आप यही गॉसियन सरफेस लेते हो, आपका बॉक्स टाइप गॉसियन सरफेस हो सकता है। यहाँ पर जो मैं गॉसियन सरफेस लूंगा वो सिलेंडर टाइप लूंगा, और सिलेंडर का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो बहुत ही छोटा है। कितना छोटा, मैं उसको डिफरेंशियल बोल सकता हूँ डीएस।
कुछ इस फॉर्म का। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो आपके पास डिफरेंशियल सिलेंडर है, जिसका मैंने डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन एरिया लिया, इसमें समवट ये वाला पार्ट एनक्लोज हो रहा है। और ये एरिया को भी आप क्या मान सकते हो, आप इसको डीएस मान सकते हो। सिंस आपका यहाँ पर सिलेंडर बहुत छोटा है, आप एज्यूम कर सकते हो कि ये वाला पार्ट फ्लैट है। अगर ये वाला पार्ट फ्लैट है तो अगर आप यहाँ पे ElectricField लाइन दिखाओगे, वो आप इस तरीके से दिखाओगे कि वो perpendicular to the surface originate हो रही है। और यहीं पे मैं बोल सकता हूं ये आपका ElectricField vector E vector होगा। और अगर मैं डीएस वेक्टर की बात करूं, आपका डीएस वेक्टर कुछ इस फॉर्म का आ जाएगा, perpendicular to the flat surface. तो ये आपका डीएस वेक्टर होगा। आप बोल सकते हो कि आपका जो ई वेक्टर है it is parallel to DS vector. अच्छा, फर्दर और एक बात मैं यहां पे बोल सकता हूं कि आपके पास sigma it is equal to charge per unit area, तो आप इसको लिख सकते, sorry charge per unit area, तो यहां पर आपका जो चार्ज आप डील कर रहे हो वो तो डी क्यू चार्ज के साथ डील कर रहे हो और वो डीएस एरिया पे स्प्रेडेड है। आप यहां पर इस छोटे से चार्ज के साथ डील कर रहे हो जो ना एनक्लोज हो गया गॉसियन सिलेंडर में, और ये जो छोटा सा चार्ज है वो किस सरफेस पे प्रेजेंट है, डीएस सरफेस पे, इनका रेशो आपको सिग्मा देगा। कहने का मतलब मैं ऐसे भी बोल सकता हूं कि आपका differential charge sigma times DS के स्टाइल में आप लिख सकते हो। अब क्या आप यूज करोगे, आप गॉस थ्योरम यूज करोगे। बट एक चीज़ को समझना ज़रूरी है, हमने जो गॉसियन सिलेंडर लिया, हम देख सकते हैं कि ElectricField सिर्फ इस फ्लैट सरफेस से बाहर निकल रहा है। इस फ्लैट सरफेस से कोई ElectricField बाहर नहीं आ रहा है क्योंकि अंदर ElectricField प्रेजेंट ही नहीं है। अगर अंदर ElectricField प्रेजेंट है ही नहीं, दैट मीन्स इस फ्लैट सरफेस से कोई भी ElectricField लाइन नहीं आएगी बाहर, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई ElectricField लाइन बाहर आती आप फिर उसके साथ कुछ ना कुछ फ्लक्स एसोसिएट करते, बट अंदर तो कोई फ्लक्स है नहीं, दैट मीन्स यहाँ पर कोई भी ElectricField लाइन इस वाले पार्ट से नहीं आएगी। तो हमने किया क्या गॉसियन सरफेस के लिए, हमने गॉसियन सरफेस के लिए एक सिलेंडर लिया, उसको पार्टली हमने इमर्स किया अपने conductor में और पार्टली उसको बाहर रख दिया। जो सिलेंडर का पार्ट आपका बाहर है, आप देख रहे हो वहां से ElectricField बाहर आ रहा है, बट जो पार्ट आपका अंदर है, आपके conductor के अंदर है, वहां से कोई भी ElectricField बाहर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि conductor के अंदर ElectricField होता ही नहीं है। ये पार्ट इंपॉर्टेंट है। फर्दर अगर मैं बात करूं, जितना भी ElectricField, क्योंकि हमने गॉसियन सिलेंडर बहुत छोटा लिया, जितना भी ElectricField होगा वो तो फ्लैट सरफेस के बाहर आएगा ना, आपके सिलेंडर के कर्व्ड सरफेस एरिया से कोई भी ElectricField बाहर नहीं आएगा, क्योंकि आपका जितना भी फील्ड यहां ओरिजिनेट होगा that will be perpendicular with respect to this surface. सारा फील्ड आपका फ्लैट सरफेस के बाहर निकलेगा, कर्व्ड सरफेस के थ्रू कोई भी आपका ElectricField बाहर नहीं आएगा। और ये वाला जो आपका सिलेंडर का फ्लैट सरफेस है, यहां से भी कोई ElectricField या फ्लक्स बाहर नहीं आएगा, क्योंकि conductor के अंदर ElectricField का वैल्यू जीरो। अब अगर मैं यहां पे गॉस थ्योरम अप्लाई करूं, गॉस थ्योरम आपको क्या कहता है कि फ्लक्स जो आपके पास होता है, टोटल फ्लक्स जो आपके गॉसियन स्फीयर से, गॉसियन, मैं बोल सकता हूँ कि जो आपकी गॉशियन स्फीयर, गॉशियन सिलेंडर, या मैं बोल सकता हूँ गॉशियन सरफेस से बाहर आता है, आप उसको लिखते हो it is Q enclosed divided by epsilon naught. अब यहाँ पर हम डिफरेंशियल फ्लक्स की बात कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमारे पास डिफरेंशियल चार्ज है, हमारे पास डिफरेंशियल एरिया है, डिफरेंशियल एरिया से आपका डिफरेंशियल फ्लक्स बाहर आएगा, तो हम डिफरेंशियल फ्लक्स डी फाई की बात कर रहे हैं। इट इज इक्वल टू कितना चार्ज यहाँ पे एनक्लोज हो रहा है, मैं बोल सकता हूँ कि वो चार्ज एनक्लोज्ड आपका डी क्यू है, और डिवाइड किससे करोगे आप, एप्सिलॉन नॉट से करोगे। बहुत आसान है, इसमें कोई इशू होना नहीं चाहिए। ये आपका डिफरेंशियल फ्लक्स है, तो होपफुली कहीं पे आपका डाउट नहीं होगा। और हम इसको लिख सकते हैं it is equal to E vector dot D S vector, और ये सिर्फ एक फ्लैट सरफेस के लिए है। अच्छा, दूसरे फ्लैट सरफेस के लिए क्यों नहीं लिया? क्योंकि दूसरा फ्लैट सरफेस conductor के अंदर है, उसके थ्रू कोई भी फील्ड नहीं जाएगा। अच्छा, कर्व्ड सरफेस एरिया वाला पार्ट क्यों नहीं लिया? क्योंकि अगेन हमने जो यहाँ पर गॉशियन सिलेंडर लिया बहुत छोटा है, और उसमें जो आपका यहाँ पे सरफेस एनक्लोज हो रहा है वो समवट फ्लैट है, उसका कर्वेचर आप अप्रोक्सीमेटली जीरो मान सकते हो, वो कर्व्ड नहीं है, वो फ्लैट है। तो जितनी भी लाइंस वहां से उठेंगी वो परपेंडिकुलर टू द सरफेस उठेंगी, तो कोई भी लाइन वहां पे कर्व्ड सरफेस के थ्रू पेनिट्रेट नहीं करेगी। इसीलिए मैंने जो एरिया लिया वो मैंने फ्लैट सरफेस का एरिया लिया। तो होपफुली कहीं पे डाउट नहीं होगा। अब फर्दर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे और, और आप देख सकते हो यहाँ पे कि डी क्यू की जगह पर आप सब्सटीट्यूशन कर सकते हो, डी क्यू की जगह पे सिग्मा टाइम्स डी एस आ जाएगा। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे सिग्मा टाइम्स डी एस और डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट अपनी जगह पे इट इज इक्वल टू ये आपके पास आएगा E D S cos of zero degree. मैंने डॉट प्रोडक्ट के यहाँ पे सिंपली उसके डेफिनेशन को यूज़ किया। मैंने ई डी एस पहला वेक्टर का मैग्नीट्यूड, दूसरे वेक्टर का मैग्नीट्यूड, उनके बीच का एंगल जीरो डिग्री, ये वाला पार्ट हमने देखा था, वही मैंने वहाँ सब्सटीट्यूट किया। और कॉस जीरो वन के बराबर होता है तो ये लिखने की जरूरत है नहीं, कॉस जीरो वन के बराबर है। कुछ कैंसिल होगा, आपका डी एस कैंसिल होगा। हम ElectricField कहाँ की बात कर रहे थे, ये कहाँ का ElectricField है, ये आपके सरफेस पर का ElectricField है। That means ElectricField on surface of conductor it is equal to sigma by epsilon naught. और इसी रिजल्ट को हम नेक्स्ट वीडियो में यूज करने वाले हैं, जो कि आपका इलेक्ट्रिक प्रेशर का वीडियो है, इलेक्ट्रिक प्रेशर। और अगेन वो आपके, आ, वो आपके कॉन्सेप्ट्स को एक नए लेवल पे ले जाएगा, रादर आपको एक नए लेवल पे ले जाएगा फिजिक्स में। आपको ना फिर पता होगा कि ठीक है, आ, प्रेशर के साथ कैसे डील करेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर के साथ, और इसी तरीके से हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के साथ कैसे डील करेंगे। वो सारी चीज़ें आपको नेक्स्ट वीडियो में सीखने को मिलेगी। एक नए लेवल पे आप जाओगे, बट वहाँ अगेन रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट ये वाला यूज होगा। दैट, अब अगर मैं बात करूं आपके सरफेस पे कितना ElectricField आया, sigma by epsilon naught. That means surface पर ElectricField कितना आपको मिल रहा है, सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट, ये सरफेस पर। अगर मैं सरफेस से थोड़ा ऊपर जाऊं, थोड़ा सा, आप बोल सकते हो क्योंकि ये तो फ्लैट वाला पार्ट है, फ्लैट वाले पार्ट, अगर आपका ये फ्लैट सरफेस है, फ्लैट सरफेस की वजह से यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD होता है, आप एज्यूम कर सकते हो कि अगर आप थोड़ा सा ऊपर गए यहां पर भी आपका ELECTRIC FIELD का वैल्यू क्या होगा, sigma by epsilon naught, approximately, approximately. तो ये चीज़ आप दिमाग में रखना। आज की वीडियो में इतना काफ़ी, बाकी नेक्स्ट टाइम टेक केयर।